रोबोट 2.0 1932 से आज ता वोल्ल की बेस्ट फिल्म इंडरस्टी बॉलिवूड पॉलिवूड टॉलिवूड हॉलिवूड का मैश अप होगी जिसमें वोल्ल की 95% से भी जादा फिल्मिन टेक्निक्स यूज की गई हैं एक सेकंड की मुवी की शूटिंग 67 आर्स होगी है एक सेकंड का छोटा सा पार्ट भी नाइन लियर से गुजरा है सबसे पहले क्रॉमा शॉट फिर वर्चुल और फिजिकल कैमरा से रिकॉर्डिंग फिर कार्टून ग्राफ्टिंग सीजी आई इन सब को बनाने में 328 तरीको की टेक्नलोजी का यूज हुआ है रोबोट 2.0 के एक सीटिंग के लिए आठ तरीकों के कैमरे टॉब 12 देशों को फिल्म टेक्नीक्स नैनो टेक्नलोजी से लेके नासा रोबर्ट एक्स तक की इंट्रेजिस लगी है कार्टून ट्राफ्टिंग इंडिया ने बीएफक्स मॉडलिंग नासा के सांटिस्स ने की है ये भारत की पहली ग्लॉपी ऐसी फिल्म है जिसमें वर्टूल कैमरा फिजिकल कैमरा के अंदर हुज हुआ है हर सेन को 3D एनिमेशन सीन में स्थूप करने के लिए इस फिल्म के डिरेक्टर एस तन करने ध्रिफ 3D टेकलोजी पर भरोसा किया था जो पूरी तरीके से एंडियन डिपेंडेंट टेकलोजी है इस मूवी को देखते हो वक्त आपको इस सार बिल्कुल नहीं लएगा कि इस मूवी का जातर पार्ट सिर्फ कम्प्यूटर BFX से बनाया गया है जो की नकली है रोबोट 2.0 में बहुत सार एक्षम सीन दिखेंगे उन सभी को हवा में ग्रीन स्क्रीन रखके फिल्माया गया है किसी-किसी जगह पर बिल्कुल रियल प्रिक्शिर्स लाने के लिए डिस्ल सैट को फिजिकल सैट से ओवरलब किया गया है जिसमें पहली बार BFX सूटिंग करने वाले अक्षा कुमार को हजारों रिटेक लेने पड़े थे पहले सारी सिनको कार्टोन में और फूर रियल टस देने के लिए लेडर स्कैनिंग का इस्तमाल हुआ है जो फिल्म इंडरस्ट्री की वर्ल्ड की सबसे अडवांस टेक्निक है जिसमें आप एक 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 फ्रेम को पॉस करके भी एक भी मिस्टेक ने निकाल सकते आपको लग रहा होगा कि इस मूवी ये बहुत सारे आर्टिस ने काम किया लेकिन ऐसा बिलकुल नहीं है इस मूवी ये बहुत सारे कैरेक्टर जूते हैं जो सिर्फ कम्पूइटर से बनाए गया है लाल किला और पार्लेमेंट तक सभी बीएफेक्स से फिल्माए गया है क्योंकि वहां सूटिंग की पनिवेशन मिल ही नहीं थी अगर आप रियल ग्राफिक्स को देखना चाहते हैं तो इस मूवी को हॉल में ही देखें लेटेस्ज मूवी की SD डाउनलोड लिंक पाने के लिए तब प्रक बैंगे को सब्सक्राइब करते हैं और साइट के बेल आइकन को दबा दें डाउनलोड लिंक सबसे पहले पाने के